बॉम्मे हाइकोट ने कहा कि खिरकिंडी गाउं के छात्रों को कोईना नदी के बैक वाटर में नाउस यात्रा कनी पड़ती है और फिर अपने स्कूल तक पहुशने के लिए जंगल से उकर जाना पड़ता है अदालत ने महाराष्ट्र के मुखि सच्चू को संभंधित विभागों के सच्चू के साथ बैठक बलाने और सकरात्मक और स्थाई समधान निकालने के निदेश दिया हाई कोट ने कहा कि वो केवल बच्चो को उनकी सिक्षा के लिए साहिता और सुविधाये प्राप करने में दिल्चस्पी रखते है अदालत ने कहा कि 17 जिले के गाउं में दो हैलिपेड है लेकिन कोई सड़क या पूल नहीं है न्याय मूर्ती वरले ने कहा कि हमें कुछ गाउं में हैलिपेड से कोई आपती नहीं है लेकिन साथ ही हम बच्चो के लिए स्कूल या कॉलेज जाने कि उनकी सिक्षा पूरी करने और समाज की मलत करने के लिए अच्छी सड़के भी देखना चाते है उन्होंने कहा कि हम केवल ये चाते है कि राज्य सरकार सकरात्मक कदम उठाए और जो भी संबह हो वो करे और स्थाई समाधान निकाले